अच्छा सुनो सब्स्क्राइब करने के बाद ना घंटी बचा देना ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अप्लोड करू तो तुमारी फोल की भी घंटी बचे दस रुपए का सिक्का रखने वालों के लिए अब आई एक नई उसकवरी दस रुपए की सिक्के को लेकर आये लिना में मार्केट में कई बाते सुनने को मिल जाती हैं अधिक तर दुकान पर इस सिक्के को लेने से हिच किचाते हैं और ऐसे में अब भारती रिलसर पैंग ने पूरी देश में चल रहे हैं दस रुपए की सिक्के को लेकर एक जिरूरी सुचना जरी गिर दी हैं जिनने ना मानने पर जेल भी हो सकती हैं तो आये जानते हैं देश के कई सारे जखों पर कई प्रकार के सिक्के लेने से इंकार किया जा रहा है और कहीं पर 10 रुपए के सिक्के को लेने में दुकांदार आनाकानी कर रहे हैं और इसके आनामा कहीं पर तो एक रुपए वाला छोटा सिक्कार नहीं चल रहा है और इस वज़े से आम लोगों को काफी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है जबकि भारती रिज़र बैंक के मताविक देश में सुभी प्रकार के सिक्के वैद हैं तदा कोई भी इसे लेने से इंकार नहीं कर सकता लेकिन सच्चा इस से विल्कुल विप्रीत है यहां तक कि देश की राजधानी दिल्ली एंसीयर में भी इस परकार के सिक्के शुखार नहीं किये जा रहे हैं इन जगों के आनावा 36 गट राजधानी राएपूर में भी दुस रुपे का सिक्का नहीं चल रहा है इस बारे में मोधी सरकात कि आदेश अनुसार भारती रिसर बैंक ने निर्देश जारी करते हुए कहा कि सभी सिक्के रिसर बैंक के नियम की तहस जारी किये गए हैं तदा सभी सिक्के वेद्ध हैं ऐसे में अगर कोई वेक दिया बैंक, इन सिक्कों को लेने से मना करता है तो इसकी सुचना तुरूंत पुलिस को दीजाने जाएं, सारी भादिये, डिजर बैंक ने भी ये कहा है कि इन सिक्कों को लेने से मना करना एक बड़ा अपराद है